हिंदु धर्म में तीन प्रकार की रिडों को सबसे महत्व पूर्ण बताया गया है जो हैं देव रिड, रिश्यो का रिड और पित्र रिड इनमें पित्र रिड का महत्व सबसे अधिक है पित्रपक्ष पित्रों का उधार करने के लिए मनाया जाने वाला त्यहार है जो आश्विन कृष्णपक्ष के प्रतीपदा तिथी से लेकर अमावस्या तिथी तक मनाया जाता है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है जोचना और आप देख रहे हैं हमारा धार्मिक चैनल भक्ती सरवर 16 दिनों तक चलने वाला पित्रपक्ष पुर्वजों के आत्माओं की शांती का त्यहार है इस समय पित्रड से मुक्ती पाने के लिए श्राध किये जाते हैं जानिये क्यों किये जाते हैं पित्रपक्ष श्राध पित्र पक्ष में श्राध पित्रों को मुक्ति दिलाने के लिए किया जाता है हमारे धर्म ग्रंथों में बताया गया है कि अंतिम संसकार उन 16 संसकारों में सबसे अंतिम है जो सनातन धर्म में मुख्य है ऐसा माना गया है कि मनिष्य जैसे कर्म धर्दी पर करता है उसे वैसा ही लोग प्राप्थ होता है जैसे जो व्यक्ति धर्म, कर्म और अच्छे काम करता है उसे स्वर्ग मिलता है किन्तु जो व्यक्ति बुरे काम करता है उन्हें नर्ख प्राप्थ होता है सनातन धर्म के अनुसार जब व्यक्ति का अंतिम संस्कार किया जाता है तो उसे पित्रों से मिलाया जाता है और उसके बाद वो पित्र लोग में रहता है उसे उस लोग में तब तक रहना पड़ता है जब तक उसे गती नहीं मिलती यह भी माना जाता है कि पित्रपक्ष के दोरान सभी पित्र अपने पुत्रों के पास आते हैं ताकि उन्हें तरपड मिले और जो उन्हें संतुष्ट कर देता है उसे पित्र आशिरवाद देते हैं जबकि जिनसे उन्हें कुछ नहीं मिलता वो क्रोधित और दुखी होकर उन इसके बाद भी दोनों भाईयों में अतhare प्रेम था किंतु दोनों की पत्नि उम्म मध्वेत था जहां जोगे की पत्ना को धन का अभिमान था वहिं भोग का की सरल हिदय की थी एक बार धनी जोगे की पत्नी ने जोगे से पित्रपक्ष में पित्रों को श्राध देने के लिए कहा वह चाहती थी कि इस मौके पर वह अपने माय के वालों को बुला कर उन्हें अपनी सम्रिद्धी रिखाए जोगे पत्नी की बात मान कर श्राध तरपड के लिए त्यार हो गया कुछ दिनों बाद जोगे की पत्नी ने अपनी देवरानी भोगे की पत्नी को भी श्राध तरपड में सहायता के लिए बुलाया उसकी पत्नी ने शद्धा पुर्वक सारे कारे कर लिये और अपने घर में केवल पित्रों को अग्यारी दे कर पूरा दिन भूके ही रही दोपहर के समय जब पित्र धर्टी पर आये तो सब से पहले वा जोगे के घर गए उन्होंने वहाँ देखा कि जोगे की पत्नी के घर के सभी लोग भुजन कर रहे हैं यह देख वह निराश हो कर भोगे की घर की ओर चल दिये वहाँ उन्होंने पित्रों के लिए जल्दी अग्यारी देखी तब पित्र उस अग्यारी की राख चाट कर भूके ही नदी पर वापस आ गए वहाँ अन्य पित्रगर भी मौजूद थे जो अपने अपने शाधों की बढ़ाई कर रहे थे यहाँ सुनकर उन्होंने भी सबको पूरी बात बताई सबके साथ विमर्ष के बाद उन्हें यहाँ समझ आया की अगर भोगे भी धनी होता तो उसके घर से उन्हें भूका नहीं आना पड़ता क्योंकि उसके घर में तो खाने के लिए भी कुछ नहीं था यहाँ जानकर सभी पित्र नाच नाच कर कहने लगे भोगे के घर धन हो जाए भोगे के घर धन हो जाए इधर जब शाम हुई और भोगे के बच्चे मा से भोजन के लिए कहने लगे तब कुछ ना होने के कारण भोगे के पत्नी ने बहाना बनाते हुए कहा कि बाहर मैंने एक होदी को उल्टा करके रखा है उसके नीचे जो भी मिले उसे मिल बाट कर खा लेना मा की बात को सच मान कर बच्चे उस होदी के पास गए और उसे खोल कर देखा उसे देखते ही बच्चे जोर जोर से चिलाने लगे उनकी आवाज सुनकर भोगे की पत्नी बाहर आई तब बच्चे दोड़कर मा के पास आये और उन्होंने उस होदी को दिखाया होदी सोने की मोहरों से भरी पड़ी थी यहां देखकर उसने भोगे को बताया और सबने पित्रों को धन्यवाद दिया धन पाकर भी वहां घमंडी नहीं हुई जब अगले वर्ष फिर से पित्र पक्ष आया तब उसने पित्रों को छपपन भोग अर्पित किये और जेठ जेठानी को सोने चांदी के बर्दनों में भोजन कराया मान सतकार देखकर पित्र प्रसन्न हुए और भोगे को सदा संपन रहने का आशिरवाद दे कर वापस पित्र लोग चले गए कैसे करे श्राद अर्पित किया जाता है इसके साथ ही भगवान विश्नु वाै मां यम राज की पूजग की जाती है अपने पित्रों को याद करके उनसे अपने कल्यार और अशिरवाद की भी कामना की जाती है इस दिन कई तरह के पकवान बना कर पित्रों के अलावा ब्रहामडों को भी खिलाया जाता है जैसे खीर, पूरी, आधी और साथ ही ब्रहामडों को दक्षडा भी दी जाती है एक थाली में पकवानों को कोई को खास तोर पर खिलाया जाता है क्योंकि यह हमाना जाता ह कि उस दिन पित्र कौय के रूप में आते हैं इसके साथ ही कुट्ते गौ माता आधी को भी यह खिलाया जाता है किस दिन किया जाता है श्राद का अर्थ है अपने मित्र परिजनों को याद करना और उन्हें त्रिप्त करने का प्रयाज करना यह जानना बेहत जरूरी है कि श्र दिन किया जाता है माता का श्राद नौमी के दिन किया जाता है अगर किसी की घर में अकार्म रित्यु हुई हो जैसे किसी की दुरगटना में मौत हुई हो तो उनका श्राद शरत चतुरदशी के दिन किया जाता है महान आत्माओं या रिशी मुन्यों का श्राद द्वादशी के दिन किया जाता है अगर आपको किसी परिजन के मित्यू कितिती याद नहीं है या वो आपके परिवार का कोई अन्यसादस से हो या आपका रिष्टदार नहीं पर जानने वाला हो तो उसका श्राद अमावस्या के दिन किया जाता है श्राद के दिन क्या करें और क्या ना कर ऐसा कहा जाता है कि हमारे पित्र अपने श्राध वाले दिन हमारे दर्वाजे पर किसी भी रूप में आ सकते हैं इसलिए अगर इन दिनों आपके घर कोई भी जीव या मनुश्य आता है तो उसे ऐसे ही न जाने दें उसे भोजन और जल दें इन दिनों पशुपक्षियों को भी खाने को दें इन दिनों कुछ चीजों का सेवन करना निशेध माना गया है जैसे मसूर की दाल प्याज लहसुन मूली आदी इसके अलावा इस समय मांस मचली और शराप का सेवन भी नहीं करना चाहिए इन दिनों ब्रहामर को भूजन कराने का विशेश महत्व है और अब जरुरत मंदों को भी भूजन कराएं इन दिनों क्रोध काम लोब तृष्णा लालच आदी के विचार अपने मन में ना आने दें घर में जो भी आये उसका सतकार करें और उन्हें प्यार से भूजन कराएं धर्म ग्रंथों के अनुसार पित्रपक्ष के समय प्रयाग गया या बद्रिनात में श्राद या पिंडदान किया जाए तो पित्रों को मुक्ती मिलती है किन्तु अगर वहां न जा पाएं तो अपने घर पर भी इसे कर सकते हैं दोस्तों पित्रपक्ष पर आधारी तिह वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं हमें आपकी ट अधाओं के बारे में जानने के लिए क्रिपया हमारा चैनल भक्ति सरोवर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें एक नए रोचक वीडियो के साथ हम आपसे जल्दी ही दुबारा मिलेंगे धन्यवाद